So hey guys welcome back to our video. So आज हम बात करेंगे excitel Fiber connection के बारे में। अब यहाँ पे इस वीडियो में इसके प्लान्स की बात करेंगे, हम इनके जो OTT सर्विसेज है उनकी बात करेंगे और जो Installation Charges आपसे ले रहे हैं उनकी बात करेंगे। और इसके लिए मैंने पूरी रिसर्च करी इस पर और मैंने इनकी Customer Care से ही बात करी, क्योंकि इनकी वेबसाइट में एक चीज़ बहुत तगड़ी मेंशन थी कि इनके लिए कस्टमर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और उनका हैश टैग कस्टमर is बेई करके भी एक था, तो मतलब ये कस्टमर को एकदम अपनी गर्लफ्रेंड की तरह समझते हैं। तो यहाँ पे यही जानने के लिए कितना सच लिख रहे हैं अपनी वेबसाइट पे, तो मैंने इनको कॉल किया था और मैं अपना पूरा एक्सपीरियंस शेयर करूंगा आपके साथ कि कैसा मेरा एक्सपीरियंस रहा कॉल पे और क्या आपको ये कनेक्शन लेना चाहिए ओवर आपका जियो हो गया, एयरटेल हो गया, उसके ऊपर आपको ये प्रेफर करना चाहिए नहीं करना चाहिए। तो पूरी बात करेंगे इस वीडियो में, इस वीडियो का अंत जरूर देखना। अब यहाँ पे बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं। सो गाइस यहाँ पे फर्स्ट थिंग फर्स्ट, तो आपको अगर excitel का कनेक्शन लेना है तो ये आपके एरिया में अवेलेबल होना चाहिए। तो वो कैसे पता करोगे आप, इनकी वेबसाइट में आना, यहाँ पे अगर आप स्क्रॉल डाउन करोगे थोड़ा नीचे तो यहाँ पे दिखा देगा आर कनेक्शन कवरेज। तो इन्होंने काफ़ी अच्छी तरह यहाँ पे पूरे मैप में दिखाया, जो रेड रेड एरिया है वहाँ पे आपका फाइबर कनेक्शन है। फिलहाल ये स्क्रीन पे आपको दिल्ली का दिखा रहा है, बट यहाँ से आप इसे चेंज कर सकते हो और यहाँ पे आपको बहुत सारे और ऑप्शन भी देखने को मिल जाएंगे। तो अगर आपको जानना है कि आपके एरिया में अवेलेबल है या नहीं है तो आप इजीली यहाँ से पता कर सकते हो और इस वीडियो को आगे कंटिन्यू कर सकते हो। सो अगर आपको यहाँ पे कोई भी कंफ्यूजन है कि आपके एरिया में अवेलेबल है या नहीं है तो यहाँ पे आप काफी इजीली पता कर सकते हो। अब यहाँ पे सेकंड चीज बात करते हैं Customer Care की, जिन्हें ये बहुत ज्यादा यहाँ पे पब्लिसाइज कर रहे हैं अपनी वेबसाइट पे। सो यहाँ पे मैंने इन्हें कॉल किया, इजीली नंबर मिल गया, इनकी वेबसाइट पे आपको नंबर मिल जाएंगे, हर एक रीजन का अलग अलग नंबर है। सो यहाँ पे कॉल करते ही आपसे यहाँ पे दो ऑप्शन पूछेगा कि आप इनके एग्जिस्टिंग कस्टमर हो कि आप यहाँ पे नए कस्टमर हो। मैंने कहा कि मैं नया कस्टमर हूँ और यहाँ पे मैंने कॉल किया तो मैंने कहा, जब मुझे कॉल उठाया तो मैंने बोला भाई मैं दिल्ली में शिफ्ट होने वाला हूँ और यहाँ पे मुझे फाइबर कनेक्शन लगवाना है। तो उन्होंने मुझसे एड्रेस पूछा, मैंने एड्रेस दे दिया द्वारका सेक्टर टेन मैंने बोला। तो उन्होंने कहा आपके एरिया में अवेलेबल है, हम लगा देंगे। तो मैंने कहा कि मुझे अब, उसने खुद ही बोला एक्चुअली कि आपको मैं प्लान एक्सप्लेन कर देता हूँ कि जो हमारे पास प्लान्स हैं उन्हें मैं एक्सप्लेन कर देता हूँ। और मैं अगर ओवरऑल इसको जो कन्वर्सेशन हमारी हुई मैं उसे अगर टेन से रेट करूँ तो यहाँ पे मैं उसे नाइन रेट करूँगा। उसने काफ़ी अच्छी तरह प्लान एक्सप्लेन करे, हर एक चीज़ जो मैंने उससे पूछी, मैं जानबूझ के उससे छोटी छोटी यहाँ पे चीज़ें पूछ रहा था कि मैं देख रहा था कि बंदा कहीं जल्दी इरिटेट ना हो जाए या कुछ भी, क्योंकि यहाँ पे लोगों को छोटी छोटी कन्फ्यूजन रहती है। तो मैंने भी वहाँ पे हर एक कन्फ्यूजन अपनी पूछी, हर एक प्लान पूछा उससे और बंदे ने हर चीज़ का ढंग से जवाब दिया। सो यहाँ पे मुझे नहीं Customer Care सर्विस बहुत ज़्यादा अच्छी लगी, जो इन्होंने कहा था कि कस्टमर is बेई इनके लिए है, तो यहाँ पे सही बोल रहे हैं। कॉल भी बहुत जल्दी उठा लिया था इन्होंने। तो यहाँ पे मेरी तरफ से एकदम थम्स अप है नहीं Customer Care सर्विस के लिए। अब यहाँ पे मैं जब इनके Customer Care से बात कर रहा था उसने मुझे बहुत ही तगड़ी चीज़ बताई, इनका जो फीचर है एक तरह से आप बोल सकते हो वो ये था कि उसने बोला कि हमारा फाइबर है वो अनलिमिटेड है। मैंने कहा हर फाइबर यही बोलता है, मैंने कहा हाँ हर कंपनी बोलती है three thousand three hundred G B, मैंने बोला इतने ही दोगे आप भी? तो उसने बोला नहीं ऐसा नहीं है, हमारे उसमें कोई भी कैप नहीं है। मैंने उसे दो तीन बार कंफर्म करने के लिए पूछा, उसने दो तीन बार सेम आंसर दिया, जी सर हमारे उसमें कोई भी कैप नहीं है। सो अगर ये जो सही बोला था Customer Care सर्विस वाला, तो ये बहुत तगड़ी चीज़ है इनकी कि अगर आपको अनलिमिटेड नेट चाहिए, कई लोग बोलते हैं कि हम three thousand three hundred G B ख़त्म कर देते हैं, तो आपके लिए बहुत तगड़ा ऑप्शन रहेगा। कितना भी आप नेट यूज़ करो, थ्री थाउजेंड जी बी करो, सिक्स थाउजेंड जी बी करो, ये बोल रहे हैं कि कोई भी लिमिट नहीं है, तो कितना यूज़ करते हो कोई टेंशन वाली बात नहीं है। अब यहाँ पे इसके बाद हम बात करते हैं जो इनकी Installation Charges है उसके बारे में। अगर आप इनकी वेबसाइट में देखोगे तो यहाँ पे उन्होंने क्लियरली लिखा है कि Installation Charges नहीं है, बट ऐसा नहीं है, आपको कुछ चार्ज पड़ेगा। जब मैं उसे Customer Care से मैं फ़ोन में बात कर रहा था तो उसने एंड में बोला कि सर कि हम कंफर्म करते हैं आपका कि हमारे जो, जो टेक्निकल टीम है वो आपको कॉल करेगी और आपसे आपका एग्जैक्ट एड्रेस पूछेगी और आपको एस्टिमेट बताएगी Installation Charges का। मैंने कहा आपकी वेबसाइट में तो चार्ज नहीं लिखा है, तो आप किस बात का चार्ज मांग रहे हो यहाँ पे? तो उसने बोला जो एक्स्ट्रा वायर वगैरह लगेगी हम उसके आपसे चार्ज करेंगे। मैंने कहा ठीक है बात। तो यहाँ पे installation में आप राउटर भी लोगे इनसे, तो राउटर के भी आपसे अलग चार्ज करेंगे। अगर आप इनका एक जो बेस प्लान है टू हंड्रेड एमबीपीएस वाला वो लगवाओगे तो यहाँ पे आपसे राउटर का भी ये चार्ज लेंगे। राउटर का चार्ज कितना है, ये रिफंडेबल डिपॉजिट है इनका। अगर आप इनका राउटर ढंग से वापस कर दोगे इन सही कंडीशन में तो यहाँ पे आपको जो रिफंड है वो वापस कर देंगे। अब राउटर के ये ले रहे हैं आपसे कुछ दो हज़ार रुपये लेंगे। और रिफंड की क्या कंडीशन है, एक तो मैंने बता दिया कि आपको ये बैंक अकाउंट में आएंगे, पहली कंडीशन नब्बे दिनों के अंदर आएंगे, मतलब तीन महीने का राउंड आपको लग जाएंगे वापस आना है पैसा आपके जो सिक्योरिटी डिपॉजिट है। और एक और कंडीशन है, जैसे मैंने बताया कि आपको जो राउटर है वो वर्किंग कंडीशन में आप दोगे तभी आपको रिफंड वापस मिलेगा। अगर आप नहीं दोगे वर्किंग कंडीशन में तो आपको रिफंड भी यहाँ पे नहीं मिलेगा। तो यहाँ पे ये चीज़ें ध्यान रखना थोड़ी। तो यहाँ पे installation के बाद अब इसके हम प्लान्स की बात करते हैं। अब प्लान्स में क्या चीज़ें एक्सप्लेन करता हूँ क्योंकि बहुत कंफ्यूजिंग से प्लान्स है। अब यहाँ पे एरिया वाइज यहाँ पे प्लान चेंज हो रहे हैं। अब प्लान दो तरीके से यहाँ पे, मैं दिल्ली की जिसकी यहाँ पे बात करूंगा वहाँ पे 200 Mbps, 300 Mbps आपको यहाँ पे 400 Mbps के यहाँ पे प्लान है। और यहाँ पे फॉर एग्जांपल आप अलीदाबाद में देखोगे तो यहाँ पे आपका 100 Mbps, 200 Mbps और यहाँ पे 300 Mbps की आपको यहाँ पे स्पीड देखने को मिल रही है। तो यहाँ पे आपका एक कंफ्यूजन यही क्लियर करता हूँ, यहाँ पे जो रेट है वो यहाँ पे सेम रहेगा। जो तीन प्लान है आपके जैसे 100 Mbps, 200 Mbps और यहाँ पे 300 Mbps, वो इक्वल टू होंगे आपके 200 Mbps, 300 Mbps and 400 Mbps के, उनके यहाँ पे रेट बराबर होंगे। तो यहाँ पे आप अपने एरिया के हिसाब से देख सकते हो कि आपको यहाँ पे कितना चार्ज पड़ेगा, कौन सी स्पीड का। यहाँ पे मैं आपको दिल्ली एनसीआर के हिसाब से प्लान बताऊंगा। 200 Mbps का होगा पहला, फिर 300 Mbps का होगा यहाँ पे, फिर 400 Mbps का होगा। अब यहाँ पे सेकंड चीज इनके प्लान में क्या चीज़ है वो ध्यान देना आप। अब यहाँ पे आपको वन मंथ का यहाँ पे सब्सक्रिप्शन नहीं मिलता, आपको यहाँ पे मिनिमम थ्री मंथ का तो यहाँ पे कराना ही पड़ेगा। थ्री मंथ का हो गया, सिक्स मंथ का हो गया, नाइन मंथ का हो गया और यहाँ पे ट्वेल्व मंथ का आपको यहाँ पे जो सब्सक्रिप्शन है वो यहाँ पे कराना पड़ेगा। मैंने पूछा Customer Care से, बोला फिलहाल तो यहाँ पे अवेलेबल नहीं है सिंगल मंथ का, आपको यहाँ पे मिनिमम तीन महीने का बिल तो यहाँ पे स्टार्टिंग में पे करना पड़ेगा। और यहाँ पे ये प्रीपेड कनेक्शन है, जैसे आपका जियो का प्रीपेड है, अगर आप रिचार्ज कराओगे तब यहाँ पे आपका कनेक्शन वर्क करेगा। और यहाँ पे एक और चीज़, अगर आपको प्लान चेंज कराना है तो सपोज आपने एक तारीख को कोई प्लान का रिचार्ज कराया, सो यहाँ पे आप उसे अगले एक तारीख से चेंज नहीं कर सकते, ना उसमें आप कोई OTT सर्विस ऐड कर सकते हो। अब ये चीज़ थोड़ा कंफ्यूज करेगा आपको, OTT सर्विस कैसे ऐड करोगे वो हम आगे मैं एक्सप्लेन करूँगा तो आपको समझ आएगा। बाकी अगर आपको प्लान चेंज करना है तो आप पूरा जब आपका प्लान खत्म हो जाएगा उसके बाद यहाँ पे आप चेंज कर सकते हो, मिडिल में आप चेंज नहीं कर सकते। सो यहाँ पे इनके बहुत सारे प्लान है, तो यहाँ पे प्लान को सिंपल रखने के लिए हम क्या करेंगे, जैसे मान लो इनका दो सौ एमबीपीएस का प्लान है, तीन महीने के लिए है और उसमें जीएसटी भी लगेगा। तो यहाँ पे मैं आपको एकदम एग्जैक्ट अमाउंट बताऊंगा कि आपको कितना पे करना पड़ेगा, आपके सामने बाकी कैलकुलेशन आ जाएगी ताकि आप वहाँ देख सको और समझ जाना कि वहाँ तक कैसे पहुँचा अमाउंट उसका। और प्लस यहाँ पे जो उसका बेस प्लान है उसमें आपको, आपको राउटर के भी यहाँ पे दो हज़ार रुपये एक्स्ट्रा पड़ेंगे स्टार्टिंग में, तो यहाँ पर वो भी मैं ऐड करके आपको दिखा दूंगा स्क्रीन पे, तो आपको एकदम पता लग जाएगा कि आपको एग्जैक्टली कितना अमाउंट यहाँ पे पे करना है। और यहाँ पे थ्री हंड्रेड एमबीपीएस, यहाँ पे फोर हंड्रेड एमबीपीएस में आपके जो है राउटर एक्स्ट्रा पे नहीं करना है, तो वहाँ पे आपको फ्री राउटर मिल जाएगा, उसकी कोई टेंशन वाली बात नहीं है। और यहाँ पे OTT की हम बाद में बात करेंगे इस सबको खत्म करने के बाद। अब यहाँ पे हम installation की बात करते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले टू हंड्रेड एमबीपीएस जो कनेक्शन है उसको अगर आप तीन महीने के लिए लोगे तो यहाँ पे आपको पड़ेगा two zero nine five point six eight rupees आपको देने पड़ेंगे। अगर आप सिक्स मंथ के लिए लोगे तो ये कनेक्शन तो आपको पड़ेगा three thousand six hundred ninety five point seven six rupees. और यहाँ पे ये कनेक्शन अगर आप नौ महीने के लिए लोगे तो आपको पड़ेगा four thousand five hundred two point eight eight rupees. और यहाँ पे अगर आप ये पूरे बारह महीने का एक साथ ही बिल पे कर दोगे तो ये पड़ेगा आपको five thousand six hundred and sixty four rupees. But यहाँ पे आपको पता है, अगर आप मेरी वीडियोस पहले से देखते हो, मैं कभी रिकमेंड नहीं करता किसी का प्लान बारह महीने के लिए लेने के लिए स्टार्टिंग में, वो भी मान लो आपने ये बारह महीने के पूरे पैसे पे कर दिया, आपने बोला कि मुझे बस चार सौ रुपये में दो सौ एमबीपीएस स्पीड मिल रही है, कितने मजे वाली बात लग रही है ना। बट यहाँ पे सपोज आपकी सर्विस बेकार निकली आपके एरिया में, तो आप क्या करोगे, ये बारह महीने के लिए आपके पैसे चले गए। और इनकी टर्म्स एंड कंडीशन में क्लियरली लिखा है कि ये नॉन रिफंडेबल पैसे हैं, एक बार अगर आपने पे कर दिए तो आपको एक भी रुपये यहाँ पे वापस नहीं मिलेंगे। तो यहाँ पे अगर आपको बारह महीने का लेना ही है तो पहले आप तीन महीने का लेना, उसके बाद आप डिसाइड करना है सर्विस कैसी है, उसके बाद एक बारी को आप बारह महीने का ले भी लेना, तो मैं कोई मना नहीं करता। बट यहाँ पे पहले एक बार सर्विस चेक कर लेना आपके एरिया में कैसी है इसकी। अब यहाँ पे इनके थ्री हंड्रेड एमबीपीएस वाले प्लान की बात करते हैं। अगर आप तीन महीने के लिए लोगे तो ये आपको पड़ेगा two thousand three hundred sixty one point eight one rupees. अगर आप सिक्स मंथ के लिए लोगे तो ये पड़ेगा आपको four thousand four hundred and ninety five point eight rupees. तो अगर आप नाइन मंथ के लिए लोगे तो आपको सिक्स थाउजेंड पड़ेगा पूरा एग्जैक्ट। और यहाँ पे अगर आप इसे बारह महीने के लिए लोगे तो ये आपको पड़ेगा seven thousand five hundred and four point eight rupees. तो यहाँ पे ये है। और अगर आप फोर थाउजेंड वाला प्लान लोगे तो वो भी देख लेते हैं फटाफट से। तो ये अगर आप तीन महीने के लिए लोगे तो ये पड़ेगा आपको two thousand nine hundred forty eight point eight two rupees. अगर आप ये सिक्स मंथ के लिए लोगे तो ये पड़ेगा आपको four thousand nine hundred and forty eight point nine two rupees. And अगर आप ये नाइन मंथ के लिए लोगे तो यहाँ पे पड़ेगा आपको ये six thousand nine hundred and ninety eight point five eight rupees. और ये अगर आप ट्वेल्व मंथ के लिए लोगे तो ये पड़ेगा आपको eight thousand four hundred and eighty one point eight four rupees. आपके इजी चीज़ के लिए यहाँ पे अभी स्क्रीन पे पूरा चार्ट आ जाएगा, वहाँ पे आप देख सकते हो कौन सा प्लान आपको कितना पड़ रहा है स्क्रीन पॉज करके। बाकी अगर हम OTT की बात करते हैं, अब यहाँ पे OTT ये एड ऑन में दे रहे हैं आपको। यहाँ पे इनके दो हैं, एक है स्टैंडर्ड सौ रुपये आपको एक्स्ट्रा देने पड़ेंगे और एक है इनके यहाँ पे टू हंड्रेड रुपीज़ आपको एक्स्ट्रा देने पड़ेंगे इनका ओ टी टी प्रीमियम करके इनका पैक कि आप मैं इसे इनकी नेटिव ऐप में चला सकता हूँ, मतलब सोनी लिव में सोनी लिव में चला सकता हूँ। तो उसने तो यहाँ पे मुझे मना किया कि बोला नहीं कि जो हमारा प्ले बॉक्स टीवी है उसमें आपको सोनी लिव यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे मुझे कंफ्यूजन है इस चीज़ की, अगर आप excitel को यूज़ कर चुके हो, अगर आपका एक्सपीरियंस है तो ये प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बता देना ताकि इससे और लोगों की हेल्प हो कि क्या आप जो आपको ओ टी टी प्लेटफॉर्म्स मिल रहे हैं कि क्या आप इन्हें इनकी नेटिव ऐप में चला सकते हो, नहीं चला सकते। क्योंकि यहाँ पे Customer Care ने तो यहाँ पे सीधा मना कर दिया, बोला सॉरी सर आप इनकी जो प्ले बॉक्स टीवी है उसमें आप चला सकते हो। और इनकी एक आपको डाउन साइड एक और बताता हूँ इनकी कनेक्शन की, जैसे आपके यहाँ पे OTT Apps मिल रही हैं, सपोज आपके पास स्मार्ट टीवी नहीं है तो जियो क्या करता है, जियो आपको सेटअप बॉक्स देता है जिसमें आप इनकी जो OTT Apps है चला सकते हो। बट यहाँ पे कोई भी सेटअप बॉक्स नहीं दे रहे हैं, जो वो इनका प्ले बॉक्स टीवी है ये एक ऐप है, तो अगर आपके पास स्मार्ट टीवी नहीं है तो आप इन ऐप्स को यहाँ पे यूज़ नहीं कर सकते। तो यहाँ पे ये बात भी एक आप ध्यान रखना। सो गाइस यहाँ पे इतना ही था इनके प्लान्स के बारे में और जो ओ टी टी सब्सक्रिप्शन है उसके बारे में। अब इन दी एंड हम बात करते हैं बिल कैसे पे करोगे। इनकी ऐप भी आती है और इनकी वेबसाइट में जाकर भी आप यहाँ पे बिल पे कर सकते हो। तो यहाँ पर काफ़ी ईजी है बिल पे करना है, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। तो यही है पूरा इसका जो भी excitel का कनेक्शन के बारे में है। अगर आपको कोई भी कंफ्यूजन है तो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हो। अब यहाँ पे प्रोज एंड कॉन्स की बात करते हैं, क्या क्या है। पहला कॉन ये है कि आपको ज़्यादा सिटीज़ में अवेलेबल नहीं है। दूसरे कॉन की बात करते हैं, यहाँ पे अगर मुझे हंड्रेड एम बी पी का कनेक्शन चाहिए या मुझे उससे कम का चाहिए तो यहाँ पे वो भी ऑप्शन नहीं है। बट यहाँ पे अच्छी बात यह है कि इनका जो बेस प्लान है टू हंड्रेड एम बी का दिल्ली एन सी आर में, और जो दूसरी जगह में वो हंड्रेड एम बी का है, ये भी आपको थोड़ा सस्ता मिल रहा है। ये आपको अगर आप देखोगे तो ये पड़ेगा आपको फाइव नाइन्टी टू रुपीज़ का। तो यहाँ पे ये और कंपनी से ये सस्ता है आपको जो मिल रहा है। तो यहाँ पे कुछ डाउन साइड भी हैं, ऐसी कुछ अच्छी चीज़ें भी हैं। अगर आपको ये ट्राई देना तो आप ट्राई दे सकते हो। मैंने इनकी जो जब रिव्यूज़ पढ़े ऑनलाइन तो कई लोगों ने इसकी काफ़ी तारीफ़ की थी, उनके एरियाज़ में काफ़ी अच्छी सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं ये। बट यहाँ पे साथ ही साथ कई लोगों ने इसकी बुराई भी की थी कि Customer Care सर्विस बहुत बेकार है। प्लस जो मेरा एक्सपीरियंस रहा, मैंने जो फ़ोन में बात करी, काफ़ी तमीज़ से बंदे ने बात करी, काफ़ी अच्छे से समझाए प्लान्स, और काफ़ी जो भी मैं उससे क्वेश्चन पूछ रहा था उसे हर एक चीज़ के बारे में पता था। तो मुझे पर्सनली इनकी Customer Care सर्विस काफ़ी ए वन लगी। तो आप भी अगर आपको कोई भी कन्फ्यूजन हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, या आप डायरेक्ट इनके Customer Care को भी कॉल कर सकते हो, वो भी आपकी सारी कन्फ्यूजन यहाँ पे दूर कर देंगे। और आप एकदम जब सेटिस्फाई हो जाओ तभी आप इनका कनेक्शन लगवाना। बाकी आप और ऑप्शन भी है मार्केट में, आप वो भी देख सकते हो। और यहाँ पे आप कंफ्यूज हो कि आपके एरिया में बहुत सारे फाइबर में कौन सा लगवाऊँ, एयरटेल लगवाऊँ कि जियो लगवाऊँ कि मैं बी एस एन फाइबर लगवाऊँ कि लोकल वेंडर को मैं कॉन्टैक्ट करूँ। तो यहाँ पे मैंने एक पूरी वीडियो बनाई है, मैंने पूरा अपना एक्सपीरियंस उसमें शेयर किया है कि आपके एरिया में अगर सारे फाइबर अवेलेबल हैं तो आपको कौन सा पिक करना चाहिए, आप जरूर जाकर देखना, आपकी बहुत कंफ्यूजन यहाँ पे दूर हो जाएगी। अब यहाँ पे अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, अगर अच्छी लगी तो कमेंट भी कर देना कि अच्छी लगी है। अब हमें मिलते हैं नेक्स्ट वाली वीडियो में। जय हिंद।